नमस्ते, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। हमारी आज की न्यू pick card reading है कि आपकी शादी कब होगी, कैसी होगी। सो, हमारे पास तीन ऑप्शंस हैं। ऑप्शन नंबर वन पे हमारे पास हमिंग बर्ड। सो हमिंग बर्ड एक प्लेफुलनेस की एनर्जी को दिखाता है। ऑप्शन नंबर टू पे हमारे पास स्टार, स्टार एक डिवाइन यूनियन को दिखाता है। ऑप्शन नंबर थ्री पे हमारे पास रोज़, तो रोज़ एक अनकंडीशनल लव को दिखाता है। आपके पास तीन ऑप्शन है, आप इन तीनों ऑप्शंस में मेडिटेट कीजिए फाइव मिनट्स, या फिर इन तीनों में से जो भी ऑप्शन इस टाइम पे आपको अट्रैक्ट कर रहा है आप उसे ही चुनिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जिन्होंने ऑप्शन नंबर वन को चुना है यानी कि हमिंग बर्ड को चुना है, आपकी मैरिज। सो, जिन्होंने ऑप्शन नंबर वन को चुना है, this could be a one you already met the romantic partner in your life, यानी कि आप उस पर्सन से ऑलरेडी मिल चुके हैं, आप उस पर्सन को ऑलरेडी जानते हैं। इस ये पर्सन या तो आपके फ्रेंड हैं या फिर फेसबुक में इस टाइम के आपके फ्रेंड लिस्ट में आपके कॉलेज फ्रेंड हैं, आपके कोलीग्स हैं, आपके स्कूल फ्रेंड हैं, नेबर हैं। आप इस पर्सन को ऑलरेडी जानते हैं और आप इनसे ऑलरेडी मिल चुके हैं। सो, दूसरा जो कार्ड है, time to give renter than eight. So आपकी जो मैरिज है वो तब हो सकती है जब न्यू मून इन वर्गो में हो। जब भी न्यू मून या मून जब वर्गो राशि में जाए तो उस टाइम पीरियड में आपकी शादी हो सकती है। सो, यहाँ पर मून कार्ड की एनर्जी बताती है कि आपका इस पर्सन के साथ काफ़ी ज़्यादा इंट्यूटिव और साइकिक कनेक्शन होगा। इस पर्सन को आप पहले से ही जानते होंगे, यानी कि आपकी इस पर्सन के साथ लव मैरिज होगी, अरेंज मैरिज नहीं होगी। आप इस पर्सन को बहुत सालों से जानते होंगे, या फिर हो सकता है कि आपके दोस्त हो लेकिन बहुत बाद में आपको पता चले कि आप इनके साथ एक रिलेशनशिप में जाना चाहते हैं या आपको पसंद करते हैं, लेकिन यहाँ पे आप एक दूसरे को पहले से ही जानते होंगे, यानी कि आपकी लव मैरिज होगी। और आपकी जो मैरिज है वो बेसिकली मून साइन में हो सकती है, मून इन वर्गो में, या फिर हो सकता है कि आपका मून इन वर्गो में हो या फिर उस पर्सन का मून इन वर्गो में हो जिनके साथ आपकी शादी होने वाली है। सो, आपकी जो शादी है वो बहुत ज़्यादा खुशियों भरी होगी क्योंकि आपकी मैरिज आपकी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा पॉजिटिव चेंज लेकर आएगी। आपकी मैरिज लाइफ एकदम खुशियों भरी रहेगी। द सन कार्ड आया है, यानी कि आप इस पर्सन से या तो समर्स के अंदर मिले होंगे या फिर आपकी जो मैरिज है वो समर के अंदर होने वाली होगी। और ये जो मैरिज है बहुत ही ज़्यादा अबंडेंस होगी, यानी कि बिग पॉजिटिव चेंज आपकी लाइफ में लेकर आएगी। बहुत ही ज़्यादा आप खुश होगे। आपकी शादी एक ब्राइट डे लाइट में हो सकती है, आ, दिन में आपकी शादी हो सकती है। दूसरी जो कार्ड है, एनर्जी आई है, वो ये है फाइनेंशियल सक्सेस। सो आपकी शादी के बाद आपका फाइनेंशियल स्टेटस बहुत अच्छा रहेगा। आप जिस पर्सन से शादी करने वाले हैं वो बहुत ही ज़्यादा करियर ओरिएंटेड पर्सन होंगे, बिजनेस मैन होंगे, या फिर अपने करियर को बहुत ज़्यादा फोकस करने वाले पर्सन होंगे। शादी के बाद की लाइफ आपकी बहुत अच्छी होगी, फाइनेंशियली आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी।
आपकी जो वेडिंग है वो एक लग्जरी वेडिंग हो सकती है, या फिर हो सकता है एक डेस्टिनेशन वेडिंग हो कि आपने कहीं और पे बुकिंग करवा रखी हो, किसी हिल स्टेशन वगैरह पे, वहाँ पे आपकी शादी हो सकती है, या फिर एक बहुत ही ज़्यादा लग्जरी वेडिंग होगी जहाँ पे बहुत सारे लोग आए हैं, बहुत ही ज़्यादा रिच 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 वेडिंग होगी। और हो सकता है कि आपकी शादी में बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी पोस्ट वाले लोग भी आएँ, बहुत ही ज़्यादा एक ह्यूज क्राउडेड वेडिंग होगी या एक बहुत ही लग्जरी आपकी वेडिंग होगी और ये आपकी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज लेकर आएंगी। You know unexpected income, यानी कि इनकम बहुत होगी, आपको पैसों की कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप जिस पर्सन से शादी करने वाले हैं वो बहुत ही रिच होंगे, उनकी फैमिली यानी कि आपके इन लॉज बहुत ज़्यादा रिच होंगे और आपकी जो मैरिज लाइफ है और जो मैरिज होने वाली है वो भी बहुत ज़्यादा रिच होगी। शादी के बाद आप बहुत ज़्यादा बहुत जगह वेकेशंस पे जा सकते हैं, अलग-अलग हिल स्टेशन में या फॉरेन के आप ट्रिप्स पर जाते रहेंगे। यहाँ पर जो है मेडिटेशन ब्रिंग्स द आंसर। आप जिस पर्सन से शादी करने वाले हैं ये आपके सोलमेट कनेक्शन में है। यहाँ पर इस टाइम में आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहेंगे। जब आप इस पर्सन से मिलेंगे, हो सकता है इसे इनसे मिलने के बाद आप कुछ टाइम के लिए सेपरेशन फेस में चले जाएं और ये सेपरेशन फेस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज़न भरा रहेगा, यानी कि आपको ऐसा लगेगा कि ये रिलेशनशिप कभी बनने वाला है नहीं। आप कंफ्यूज रहेंगे बहुत टाइम तक, ये पर्सन भी कंफ्यूज रहेंगे, आप भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहेंगे, एक क्लैरिटी नहीं मिल पाएगी। तो अगर आप इस रिलेशनशिप में क्लैरिटी चाहते हैं तो मेडिटेशन कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, sadhana करिए। जब तक आप मेडिटेशन नहीं करते, आपका माइंड शांत नहीं होता, तब तक आपको ये कनेक्शन समझ में नहीं आएगा। क्योंकि जब आप इस पर्सन से मिलेंगे उस टाइम पे आपको एक तरीके का डर भी लगेगा, इनसिक्योरिटी भी होगी इस रिलेशनशिप को लेके कि पता नहीं आपका इस पर्सन के साथ कोई फ्यूचर है या नहीं है। प्लस दूसरी तरफ आपकी एक इंट्यूशन पावर भी होगी जो ये बोल रही होगी कि ये कनेक्शन बहुत ज़्यादा वर्क करेगा। सो आपको अपने इंट्यूशन की बात सुननी है और अपना फोकस मेडिटेशन पे लगाना है। दूसरा जो कंट्रोल है, it's time to take back control of your life. तो आपकी लाइफ में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जो बहुत ज़्यादा आपके कंट्रोल से बाहर होंगी, यानी कि इस पर्सन से मिलने के बाद बहुत कुछ ऐसे इवेंट्स होंगे आपकी लाइफ के अंदर जो कंट्रोल से बाहर होंगे। और यहाँ पर ये जो पर्सन है एक स्टार्टिंग में एक ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरेंगे, यानी कि ये जो पर्सन है शुरू में बहुत ही ज़्यादा कम्युनिकेशन नहीं कर पाएंगे, शुरू में ये किसी तरीके के ट्रैप में होंगे, फैमिली प्रेशर के अंदर होंगे, सोसाइटी के प्रेशर के अंदर होंगे या करियर के प्रेशर के अंदर होंगे। लेकिन बाद में इस पर्सन की एनर्जी चेंज होगी और ये एक स्टेबल एनर्जी की तरफ जाएंगे। सो, ये जो रिलेशनशिप है स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा टफ होगा आपके लिए, लेकिन एंड इसका बहुत ही पॉजिटिव होगा, यानी कि बिग पॉजिटिव चेंज लेकर आएगा। सो, आपके जो पर्सन है वो बहुत ज़्यादा चेंजेस से गुजरेंगे।
यहाँ पर आपको इस कनेक्शन को बनाए रखने के लिए, जैसे ये पर्सन है यहाँ पे ये बैठ के मेडिटेशन कर रही है, तो आपको भी ऐसे अपना टाइम मेडिटेशन में करना चाहिए। बिना मतलब की बातों को आपको सोचना नहीं है कि आपकी शादी होगी या आपकी शादी नहीं होगी, ये पर्सन आपको कमिट करेंगे या नहीं कमिट करेंगे, ये सारी बातों को साइड में निकाल के आपको अपना फोकस मेडिटेशन पे लगाना होगा और अपने दिमाग को शांत करना होगा, बैलेंस करना होगा। सो, आप इस कनेक्शन को शांत करिए, बैलेंस करिए। इस पर्सन की तरफ से आपको मैसेज ऑफ कंसेंट आएगा, यानी कि ये पर्सन एक मैसेज में आपको अपने दिल की सारी बातें बोलेंगे और आपको शादी के लिए प्रपोज़ करेंगे। ये एक प्रपोज़ल की तरह होगा कि ये पर्सन आपको प्रपोज़ कर रहे हैं मैसेज के अंदर। सो, इस पर्सन की तरफ से मैसेज आएंगे या फिर इस पर्सन की तरफ से एक लव लेटर आएगा आपके लिए, और इस, इस लव लेटर के लिए आपको पेशेंस बनाए रखना है, अपने इंट्यूशन की बात सुनिए, ना कि अपने अंदर के डर की बात सुन रहे हैं, क्योंकि आपकी हंड्रेड परसेंट लव मैरिज होगी। आप उस पर्सन को पहले से जानते होंगे, बहुत ही साइकिक इंट्यूटिव कनेक्शन होगा, लेकिन इस कनेक्शन के अंदर भी चैलेंजेस तो होंगे ही। एकदम से आप इनसे मिले या कमिटेड रोमांटिक रिलेशनशिप में गए और शादी हो गई, नहीं, ऐसा नहीं होगा। चैलेंजेस होंगे, क्योंकि इस पर्सन को स्टार्टिंग में इमोशंस को एक्सप्रेस करने में प्रॉब्लम आएगी, ये पर्सन अपनी लाइफ में ट्रैप्ड होंगे, अपने फाइनेंसेस पे फोकस होंगे, लेकिन इस पर्सन में ट्रांसफॉर्मेशन चेंज आएगा और इस चेंज के लिए आपको पेशेंस रखना है, मेडिटेशन करनी है और अपने इंट्यूशन को फॉलो करना है। अगर आप अपने इंट्यूशन को फॉलो करेंगे तो आपको इस रिलेशनशिप में बहुत ही सक्सेस मिलेगी, क्योंकि आपकी बहुत ही शानदार शादी होगी। द मैच्योर वुमेन, यहाँ पर आपकी शादी में फ़ीमेल का मेन रोल होगा, या तो आपकी मदर या फिर इस पर्सन की मदर या डिवाइन मदर। प्लस ये शादी एक मैच्योर एज में होगी, आपकी यंग एज में, मतलब कि अर्ली एजेस में शादी नहीं होगी, यानी कि ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव में नहीं होगी, ये शादी थर्टी प्लस में होगी, आपकी जल्दी शादी नहीं होने वाली है। सो पेशेंस रखिए, विश्वास रखिए, मेडिटेशन कीजिए, अपने माइंड को शांत करिए, आपकी, आपकी मैरिज लाइफ बहुत ही सक्सेसफुल होगी। सो, ये थी रीडिंग जिन्होंने ऑप्शन नंबर वन को चुना है, यानी कि हमिंग बर्ड को चुना है। अगर आपको मीटिंग पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और प्राइवेट रीडिंग के लिए मुझे ईमेल कर सकते हैं। Thank you for watching. अब देखते हैं जिन्होंने सिंबल ऑफ स्टार को चुना है कि आपकी मैरिज कब होगी। सो, जिन्होंने सिंबल ऑफ स्टार को चुना है, सबसे पहला कार्ड ही उनके लिए आया है the marriage life, the message card. So आपकी इस पर्सन के साथ मैसेजेस में बात होगी। हो सकता है कि आप इस पर्सन से ऑनलाइन मिले हो, किसी डेटिंग ऐप पे मिले हो या फेसबुक पे मिले हो, लेकिन फर्स्ट जो आपकी इनके इनके साथ कन्वर्सेशन होगी वो और वो, वो मैसेजेस के थ्रू ही होगी, यानी कि आप मैसेजेस के थ्रू ही एक दूसरे से बहुत बहुत ज़्यादा कम्युनिकेट करोगे।
दूसरा जो कार्ड है कम्युनिटी कार्ड। सो ये पर्सन या तो आपकी कम्युनिटी के होंगे या फिर ये आपकी कम्युनिटी के बिल्कुल भी नहीं होंगे। इनकी कम्युनिटी अलग होगी, आपकी कम्युनिटी अलग होगी। आप दोनों के बीच में एक सोशल डिफरेंस आ सकता है, एक डिफरेंट कास्ट के हो सकते हो, डिफरेंट रिलीजन के हो सकते हो, एज डिफरेंस हो सकता है, हो सकता है आप दोनों के बीच में। ये जो पर्सन है इनकी एनर्जी ऐसी भी है कि ये जो आपके पर्सन है ये बहुत ज़्यादा पेरेंट्स की तरफ इनका बहुत ज़्यादा अटैचमेंट होगा, यानी कि एक तरीके के ये अपने पेरेंट्स के साथ जैसे कि मम्मास बॉय या फिर पापा की परी ऐसे कह सकते हैं। ऑफेंड मत होइएगा इस वर्ड्स को सुन के, लेकिन इनका अपने पेरेंट्स से बहुत ज़्यादा इमोशनल अटैचमेंट होगा और ये ऐसे सोचते होंगे कि इनके ऊपर इनकी पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, इन्हें अपने पेरेंट्स के लिए करना है, उन्हें प्राउड फील कराना है। तो बहुत ही ज़्यादा मतलब कि पेरेंट्स में एक होता है प्यार करना और एक होता है ब्लाइंड अटैचमेंट होना। तो ये जो पर्सन है अपने पेरेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा अटैचमेंट में होंगे कि जैसे जो पेरेंट्स कह रहे हैं वैसे करना है, यानी कि अपनी लाइफ का कंट्रोल इन्होंने खो दिया होगा और ये अपने पेरेंट्स के साथ एक रोबोटिक कंट्रोल में होंगे। जैसे कि इनके पेरेंट्स कह रहे हैं कि ये करियर चुनना है, इनके पेरेंट्स करने हैं कह रहे हैं कि यहाँ शादी करनी है, तो ये बिल्कुल वैसे ही करना है, you know अपना एक पर्सनल बाउंड्रीज, पर्सनल स्पेस या फिर एक इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग ये पर्सन नहीं कर पा रहे होंगे। दूसरा जो कार्ड है आपके लिए पेज ऑफ माइकल। ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा सच्चे होंगे, बहुत ही सच्चे दिल के पर्सन होंगे, बहुत ही एनालिटिक होंगे, लेकिन इनकी जो एनर्जी ना एक पेज वाली होगी, यानी कि एक इमेच्योर एनर्जी में ये पर्सन होंगे। जैसे कि मैंने कहा कि ये इनको इंडिपेंडेंट डिसीजन लेने में प्रॉब्लम होती होगी और अपने अपने पेरेंट्स से बहुत ही ज़्यादा अटैचमेंट होगा, एक तरीके का ब्लाइंड अटैचमेंट, क्योंकि इनकी एनर्जी एक बच्चे वाली एनर्जी है, एक यंग बॉय या एक गर्ल वाली एनर्जी है, एक मैच्योर मैन या मैच्योर वुमेन वाली एनर्जी नहीं है। सो, एक बच्चे जैसी इनकी एनर्जी होगी, यानी कि ये बहुत ज़्यादा मासूम होंगे, बहुत ज़्यादा प्योर होंगे, इनका दिल बहुत अच्छा होगा, साफ़ होगा और ये बहुत ही ज़्यादा जल्दी जल्दी एक्साइटेड होते होंगे। इनके बहुत सारे पैशंस होंगे, काइट्स उड़ाना, स्पोर्ट्स में जाना या किसी भी तरीके के आर्टिस्टिक इनके पैशन होंगे, लेकिन ये एक तरीके का इमोशनल अटैचमेंट इनके पेरेंट्स से होगा और काफ़ी ज़्यादा फैमिली वैल्यूज़ की बहुत होगी इस इस पर्सन के अंदर। दूसरा कार्ड भी फैमिली से रिलेटेड आया है, यानी कि इस पर्सन के अंदर फैमिली वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा होगी कि मेरा परिवार है, आ, मुझे अपने परिवार के लिए करना है। बहुत ही ज़्यादा रिलीजन बिलीफ्स भी ज़्यादा हो सकते हैं, फैमिली वैल्यूज़ भी ज़्यादा हो, हो सकते हैं, सोसाइटी के बिलीफ्स भी इस पर्सन के अंदर बहुत ज़्यादा होंगे। दूसरा जो है मेडिटेट एंड कॉन्टेम्पलेट। सो यहाँ पर आपकी जो शादी है वो मून इन पाइसिस के अंदर, जब भी मून आपका पाइसिस के अंदर जाएगा इस टाइम पीरियड के अंदर आपकी शादी हो सकती है, या फिर आप इस पर्सन से मिलेंगे तो आ, एक तरीके का मून आ, हो सकता है आपका मून पाइसिस में हो या फिर इस पर्सन का मून पाइसिस के अंदर हो। सो, ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा इमेच्योर एनर्जी में है, इसलिए आपको बहुत ही मेच्योर करना है, आपको मैच्योर एनर्जी में इन्हें लाना होगा। ये अपने आप मैच्योर एनर्जी में नहीं आएंगे। बी असर्टिव, यानी कि ये पर्सन जैसे भी हैं, आपको अपने फ्यूचर पार्टनर को ऐसे ही एक्सेप्ट करना होगा। जब आप इनकी लाइफ में आएंगे तो आप इन्हें सिखा सकते हैं कि क्या सही है और क्या गलत है, मतलब कि कैसे अपनी लाइफ को बैलेंस करना है। इस रिलेशनशिप में एक मैच्योर एनर्जी में आपको रहना पड़ेगा, क्योंकि आपके जो पर्सन है, फ्यूचर हस्बैंड या वाइफ वाइफ है, इनकी एनर्जी इतनी मैच्योर वाली नहीं है। ये बहुत ही जल्दी दूसरों के मैनिपुलेशन कंट्रोल में आ जाएंगे, लेकिन आपको चीज़ों को संभालना है, आपको बैलेंस क्रिएट करना होगा। आपको इन्हें सिखाना होगा कि क्या पर्सनल स्पेस है, क्या पर्सनल बाउंड्री है, कैसे अपने लिए स्टैंड लेना है, ये सब आपको इन्हें सिखाना पड़ेगा। सो, ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा लकी हैं और आप भी बहुत ज़्यादा लकी हैं, क्योंकि यहाँ पर आप दोनों एक दूसरे की एनर्जी को बैलेंस करेंगे। अगर ये इमेच्योर एनर्जी में है तो आप एक मैच्योर एनर्जी में हैं, आप इनसे ज़्यादा मैच्योर होंगे इस, इस रिलेशनशिप में। सो, ये जो पर्सन है ये आपकी लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ लेकर आएंगे, स्पेशली फाइनेंशियल सक्सेस लेकर आएंगे, क्योंकि ये पर्सन बहुत सक्सेसफुल होंगे, आप बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे। तो यहाँ पे आपको न्यू अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी अपने करियर में, अपने, अपनी लाइफ को सेटल डाउन करने के। सो बहुत सारी न्यू बिगनिंग स्टार्ट होगी आपकी लाइफ के अंदर। दूसरा जो कार्ड है, आपकी जो मैरिज काफ़ी अच्छी होगी। You know, आप अपनी मैरिज वाले दिन बहुत ज़्यादा, हो सकता है आपकी मैरिज में आपकी पूरी फैमिली, पूरे फ्रेंड्स आएंगे। आप अपनी मैरिज में बहुत ज़्यादा पार्लर वगैरह बुक करोगे और बहुत शानदार वेडिंग हो सकती है आपकी। दूसरा जो कार्ड है लव एंड ब्लेसिंग। सो आपको अपनी शादी में प्यार मिलेगा, भले ही आपके जो पार्टनर हैं वो इतनी मैच्योर एनर्जी में ना हो, लेकिन आपको उनसे बहुत प्यार मिलेगा। और दूसरी बात है कि आपकी मैरिज लाइफ बहुत अच्छी होगी, आप दोनों की शादी होगी, बच्चे होंगे और हो सकता है कि आप अपने इन लॉज से सेपरेट हो जाएं शादी के बाद और अकेले रहें, क्योंकि यहाँ पे आपका इन लॉज का इंटरफेरेंस बहुत होगा आपकी शादी में। वो आपको पसंद नहीं करेंगे या फिर आपकी शादी में प्रॉब्लम्स क्रिएट करेंगे। सो हो सकता है कि आप शादी के बाद अपने इन लॉज से सेपरेट हो जाएं। आपकी इस पर्सन से कम्युनिकेशन होगी, हार्ट टू हार्ट कन्वर्जेशन होगी, यानी कि मैसेज में आपकी इससे बात होगी। ये पर्सन आपको ओपनली प्रपोज़ करेंगे, अपने दिल की सारी बातें कहेंगे। तो यहाँ पे आपकी लव मैरिज होगी। और ये जो शादी है आप में से काफ़ी सारे लोगों की 25 प्लस में हो सकती है, यानी कि 25 की एज के बाद आपकी इस पर्सन से शादी हो सकती है। सो, ये थी आपकी रीडिंग जिन्होंने सिंबल ऑफ स्टार को चुना है। अगर आपको मेरी रीडिंग पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और प्राइवेट रीडिंग के लिए मुझे ईमेल कर सकते हैं। Thank you for watching. अब देखते हैं जिन्होंने सिंबल ऑफ रोज़ को चुना है आपकी मैरिज। सो, जिन्होंने सिंबल ऑफ रोज़ को चुना है, उनके लिए पहला कार्ड है एक्सपेक्टेशन। आपके जो पर्सन है ना, आपके एक्सपेक्टेशन से बहुत ही अलग होंगे, यानी कि आपके फ्यूचर हस्बैंड या वाइफ जैसे भी आप एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं, आपकी शादी उससे बहुत अलग होने वाली है, जो भी आपने एक्सपेक्टेशन करी है, या फिर जैसा भी आप पार्टनर चाहते हैं उस एक्सपेक्टेशन के बिल्कुल अलग होगी। आपको अपने माइंड को ओपन रखना पड़ेगा क्योंकि ये जो पर्सन है आपकी लाइफ में ये बहुत ही अलग होंगे। दूसरे जो कार्ड है मेक द एफर्ट्स। सो आपके जो हस्बैंड हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट्स करेंगे, या आप या आपकी जो फ्यूचर वाइफ है वो बहुत ही ज़्यादा एफर्ट्स आपके लिए कंटिन्यूसली करते रहेंगे। आपके साथ रिश्ते को बनाए रखने के लिए वो बहुत ज़्यादा एफर्ट्स करेंगे, यानी कि बार बार आपसे बातें करना, आपको डेट पे ले जाना, आप जानना कि आपके दिल में क्या है, सारी बातें ये आपसे करते रहेंगे। लेकिन आपकी जो शादी एक अनएक्सपेक्टेड टाइम में होगी, यानी कि जब आपने बिल्कुल भी उम्मीद नहीं की होगी तब आपकी अचानक से वेडिंग हो जाएगी और अनएक्सपेक्टेड पर्सन के साथ होगी कि आपको लगेगा नहीं कि यही आपके हस्बैंड है या यही आपके वाइफ है। प्लस आप में से कुछ लोगों के लिए ये थर्ड पार्टी सिचुएशन हो सकती है, यानी कि आपके जो पर्सन है द कॉफिन कार्ड, ये किसी एंडिंग से निकल रहे होंगे, या तो हो सकता है ये किसी लॉन्ग टर्म कमिटेड रिलेशनशिप में हो, किसी के साथ पाँच छः साल या फिर उससे भी लंबे टाइम पीरियड के लिए के साथ किसी के साथ कमिटेड रिलेशनशिप में होंगे, इनकी वो रिलेशनशिप ख़त्म हो रही होगी और ये आपकी तरफ आ रहे होंगे। या फिर कुछ लोगों के लिए ये एक डिवोर्स केस हो सकता है, आपकी जिस पर्सन से शादी होने वाली है वो डिवोर्स ही है या फिर विडो है, क्योंकि यहाँ पे थर्ड पार्टी सिचुएशन है इस साइड में। दूसरा जो कार्ड है चैलेंजेस कैन बी रिसॉल्व। बहुत चैलेंजेस होंगे आपकी मैरिज में, आपकी शादी तक की जर्नी बिल्कुल भी इजी नहीं होंगे। इस पर्सन की लाइफ में फैमिली इश्यूज़ होंगे, आपकी लाइफ में फैमिली इश्यूज़ होंगे, बहुत ही ज़्यादा ड्रामेटिक सिचुएशन चलती होगी। ये जिस फैमिली से बिलोंग करते होंगे वहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा ड्रामेटिक फैमिली है, मतलब कि ऐसी फैमिली है जहाँ पे नार्सिसिस्टिक पेरेंट्स हैं, जहाँ पे कि इमोशनल ड्रामा चलता रहता है, और एक ऐसे पेरेंट्स या ऐसे इन लॉस होंगे जिनके लिए आप जितना मर्जी करें कम ही है। इस तरीके से बहुत ही ड्रामेटिक सिचुएशन आपकी चल रही होगी, इस पर्सन की लाइफ में चल रही होगी। Set out of the comfort zone. So ये पर्सन अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलेंगे आपके लिए, यानी कि ये पर्सन शुरू शुरू में तो बहुत ही ज़्यादा ऐसी एनर्जी में, एक इमेच्योर एनर्जी के अंदर होंगे और बहुत ही ज़्यादा ट्रैप में होंगे, यानी कि लेकिन आपके लिए ये पर्सन अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलेंगे, यानी कि आपके लिए एक्शन लेंगे। यानी कि अगर ये किसी ऐसे रिलेशनशिप में है, थर्ड पार्टी सिचुएशन में है, तो आपके लिए स्टैंड लेंगे। या फिर अगर ऐसा है कि इनके पेरेंट्स आपके ख़िलाफ़ जा रहे हैं या आ, इनके पेरेंट्स आपको कुछ बोलने की कोशिश कर रहे हैं यानी आपको नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो तब भी ये पर्सन आपके लिए स्टैंड लेंगे। यानी कि आप सिर्फ आप ही हैं जिनके जिनके लिए ये अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकल निकल सकते हैं। यानी कि आपके लिए ये अपनी फैमिली को छोड़ सकते हैं, आपके लिए ये अपने रिलेशनशिप को छोड़ सकते हैं, आपके लिए स्टैंड लेंगे। यानी कि अगर कोई आपके ख़िलाफ़ बोलता है तो ये पर्सन उसके अगेंस्ट बोलेंगे, चाहे वो चाहे वो फिर इनकी फैमिली क्यों ना हो। आपके जो फ्यूचर हस्बैंड या वाइफ है वो हमेशा आपके लिए स्टैंड लेंगे और हमेशा आपके लिए दूसरों से लड़ने के लिए और अपने खुद के कंफर्ट जोन से बाहर निकलने के लिए तैयार होंगे। टूल्स एंड लेबर, आपके जो पर्सन है, आपके हस्बैंड के वाइफ आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे, वो बहुत ही ज़्यादा मेहनती, बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्किंग होंगे। यानी कि वो जिस भी प्रोफेशन में है वहाँ पे बहुत बहुत ज़्यादा मेहनत करना और बहुत बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग। यहाँ पर इस पर्सन को एक इनहेरिटेंट प्रॉपर्टी नहीं मिल रही है कि उसे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, पेरेंट्स की तरफ से मिल रहा है, नहीं, ये पर्सन जो कुछ भी होंगे उन्होंने अपनी लाइफ में खुद की मेहनत से कमाया हुआ होगा। दूसरा जो है क्वीन ऑफ एरिनल, आप अपनी शादी के बाद एक क्वीन की तरह रह, रहेंगे, जैसे कि एक क्वीन अपने किंगडम में रहती है ना, वैसे रहेंगे, एकदम राज होगा आपका, आपके ऊपर कोई नहीं होगा। अगर ऐसा लगता है कि आपको कोई बोलने वाला नहीं होगा, आपको कोई रोक रोकने टोकने वाला नहीं होगा, आपकी जो पोजीशन ना बहुत हाई होगी शादी के बाद, और आपके पास सब कुछ होगा, यानी कि आपके पास घर होगा, आपके पास अच्छे अच्छे कपड़े होंगे, आपके पास बहुत ज़्यादा ज्वेलरीज़ होंगी, बहुत ज़्यादा एक लग्जरी लाइफ होगी, एक क्वीन की जैसे लाइफ होती है क्राउडेड, यानी कि उसके पास हर तरह की आपके पास ड्रेसेस होंगी और बहुत कुछ होगा आपके पास, बहुत सारी कीमती सामान होगा आपके घर के अंदर। तो आपकी जो लाइफ है ना एकदम क्वीन जैसी लाइफ होगी, कोई आपको बोलने वाला, कोई रोकने टोकने वाला नहीं है, क्योंकि आपके जो पर्सन है वो आपके लिए अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकल रहे हैं। Number thirty two the desperate card, ये जो पर्सन है बहुत ही ज़्यादा रिग्रेट में होंगे। इनके साथ ऐसा हो सकता है कि ये पास्ट में किसी रिलेशनशिप में इनको इनको धोखा मिला होगा, या फिर ये पर्सन ने बहुत ज़्यादा हार्ट ब्रोकन देखे होंगे, फेलियर देखे होंगे, लॉस देखे होंगे, तो उन सारी एनर्जी से बाहर निकल रहे होंगे और इन्हें वैल्यू पता होगी कि एक रियल पार्टनर की क्या वैल्यू होती है। न्यू बिगनिंग, आपकी लाइफ की न्यू बिगनिंग स्टार्ट होगी, न्यू लाइफ स्टार्ट होगी। शादी के बाद आपकी एक नई खूबसूरत ज़िंदगी स्टार्ट होगी। और जैसे कि यहाँ पे एंजल ब्लेसिंग्स दे रहे हैं तो आपको ब्लेसिंग्स मिलेंगी इस शादी के अंदर। सो आपकी मैरिज लाइफ होगी और आपके दो बच्चे होंगे और एक नई ज़िंदगी की शुरुआत होने वाली है आपकी। You are ready. सो जब आप इस रिलेशनशिप के लिए रेडी होंगे, ये रिलेशनशिप आपके पास आ जाएगी। यानी कि जब आप रेडी हैं तभी आपकी शादी होगी। जब आप खुद emotionally, mentally, financially, spiritually ready हैं, पूरी तरीके से रेडी हैं, तभी आपकी शादी होगी। और ये हाँ, इस पर्सन के साथ आपका डिवाइन कनेक्शन होगा, एक सोल लेवल का कनेक्शन होगा, साइकिक कनेक्शन होगा। लेकिन इस रिलेशनशिप में एंडिंग्स तो है ही, फैमिली वैल्यूज़ की वजह से एंडिंग्स हो सकती हैं या फिर थर्ड पार्टी सिचुएशन की तरफ एंडिंग्स हो सकती है। लेकिन आपके पर्सन आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा एफर्ट करेंगे और बहुत बहुत ज़्यादा स्टैंड लेंगे, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलेंगे। और आपकी जो शादी है वो एग्जैक्टली थर्टी प्लस में हो सकती है कुछ लोगों की, you know यहाँ पर जो कार्ड आया है कुछ लोगों की थर्टी एट में हो सकती है, कुछ लोगों की थर्टी टू इयर्स के अंदर हो सकती है, लेकिन थर्टी प्लस में आपकी शादी होगी, यानी कि थर्टी के बाद आपकी शादी होगी या थर्टी की एज में आपकी शादी होगी। सो, ये थी आपकी रीडिंग जिन्होंने ऑप्शन नंबर थ्री को चुना। अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और प्राइवेट रीडिंग के लिए मुझे ईमेल कर सकते हैं। Thank you for watching.